Hello everyone, आज हम आपको सुनाएंगे पहले प्यार का दर्द रहा जिंदगी बर एक सैट लब स्टोरी दोस्तो आज आपके लिए सैट लब स्टोरी इन हिंदी लेकर आएंगे या कहानी अनामिका और आयान की है या एक सैट लब स्टोरी है दोस्तो आगे आप पढ़ेंगे अनामिका और आयाम कैसे मिलें और एक दूसरी तो जुदा हुएं पूरी कहानी पढ़ने के बाद आपको या कहानी कैसी लगी हमें कमेंट तरके चल बताएं धन्यवाद अनामिका मत पर्देश से दिल्ली कालेज की लिए आई थी और आयान रजस्तान से उसी कालेज में पढ़ने आया था आयान एक सीधा साधा सा लड़का है जो ना लड़कीयों से ज़्यादा बात करता है और ना किसी से ज्यादा मतनम लगता है अयान की यह बाद अनामिका को बहुत अच्छी लगती है और वह किसी न किसी वहाने से अयान से पात करने की कोसिस करती है अनामिका दिखने में क्यूड लगती है कुछी समय में अयान और अनामिका की दोस्ती हो जाती है अयान दिरे दिरे अनामिका को पसंद करने लगता है दोनों दिन भर काले में बाते करते हैं अपने हर लाइक, डिस्क लाइक को सेयर करते हैं और कुछ समय में बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं अयान की लाइब में पहले कभी कोई लड़की आई नहीं थी जबकि अनामिका के पहले दोस्त हैं और वह सबसे बात करती है अयान को यह पसंद रही था एक दिन बातों ही बातों में अयान अनामिका को अपने दिल की बात बता देता है अनामिका उससे एक दिन का वक्त मानती है और कहती है मैं कल तुमें इसका जबाब दूँगी अनामिका सोचती जब आयान कालेश बढ़ने आया था तब वो असिर पढ़ाई पर ध्यान देता था पर अब उसका पूरा ध्यान मुझे पर रहता है अगर मैं इसकी कल फ्रेंड बन जाओंगी तो यह पढ़ाई भूल जाएगा और मुझे में ही लगा रहेगा यही सब ख्याल अनामिका के मन में होते हैं और दूसरे दिन अनामिका आयान को मना कर देती है और कहती है मैं तो तुमें बस अपना दोस्त समझती हूँ इससे ज़्यादा कुछ नहीं मैं यहाँ पढ़ने आई हूँ और कुछ करने नहीं तुम चाहो तो मेरे दोस्त रा सकते हो आयान दोस्ती की दिए मना कर देता है और अनामिका को बहुत समझाता है लेकिन अनामिका कुछ नहीं सुनती आयान को यह बात बहुत बुरी लगती है और वह अनामिका से बात करना बंद कर देता है, कुछ तिन कालेज भी नहीं आता है कब अनामिका कुबूल कर पूरा दियान पड़ाई में लगाता है, और ना किसी से जाधा बात करता है, और ना मतनम लगता है देखते देखरी कालेज बीच जाता है और सब अलग-अलग हो जाते हैं आयान कालेज में टाप कर जाता है और सबसे पहले नोपरी पा लेता है दो-तिन साल बीच जाते हैं ना आयान को अनामिका का पता रहता है और ना अनामिका को आयान का कछ पता रहता है आयान अपनी कमपनी छोड़कर एक नई कमपनी में ज्वाइन करता है जिसमें उसकी पोस्ट पहले से बहुत अच्छी और पगार दोगनी रहती है जब आयान पहले दिन आपिस जाता है तो उसे पता चलता है अनामकाई साफिस में उसकी जूनियर है वह उस पर बिल्कुल बेध्यान नहीं देता है और काम में ही लगा रहता है कुछ दिनों ऐसा ये चलता है पर दोनों एक दूसरे को पहले से जानते थे और एक दिन दोनों को एक प्रोजेट के लिए साथ में बाहर जाना पड़ता है प्रोजेट के बाद ना चाहते हैं वे भी आयान और अनामिका की बात होने लगती है अनामिका आयान को समझाती है आखिर उसने उसको मना क्यों किया था आयान को अनामिका की बाद समझ आ जाती है और दोनों में गहरी दोस्ती फिर से हो जाती है पूरे आपिस में दोनों की दोस्ती के चर्चे होने लगते हैं आयान सिधा सदा लड़का रहता है उसको जादा कुछ समझ में नहीं आता है आयान कुछ समय बाद अनामिका को डिनर फर ले जाकर फिर से प्यार गाई जहार करता है अनामिका इस बार अयान से मना नहीं करता है पर उसकी पास कोई चरह नहीं है क्योंकि कुछ ही दिनों में उसकी साधी होने वाली रहती है अनाम के आयान को अपने साधी की पाती है इस बार आयान का दिर पूरी तरफ टोड़ आता है वह भीना कुछ कहे वहां से चला जाता है अनामिका रात में सोचती है कि आयान से अच्छारड का मुझे कभी नहीं मिलेगा, वह फैसला करती है कि कल आयान को आकर तुमगी और पामी पापा को आयान से साधी के लिए मना लोगी, जब दूसरे दिया अनामिका आपेश जाती है, तो उसको पता चबता है कि आयान उस और दूबारा कभी कंपनी में नहीं आएगा, जाते जाते आयान उनामिका को एक ख़त लिखता जाता है, जिस दिन मैंने तुम्हें देखा था, उससे दिन से मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मैं तुम्हें जिन्दगी में कभी नहीं बूर पाऊंगा, तुम चहां भी रहो जिसके एक साथ भी रहो, खुश रहो, अब इस जीवन में इस दद के साथ ही जिन्दा रहूँगा, मैंने एमसा तुम्हें प्यार किया है, तुम मेरे जिन्दगी में आने वाले पहली और राती ड़की हो, अब ना मेरे जिन्दगी में कोई आएगा, और ना मैं किसी को आन में दूँगा, मैं बस अब तुम्हारी आदों में रहूंगा, आज के बाद दूरी जिन्दगी में तुम्हें कभी अपनी सकल नहीं दिखाऊंगा, बस बगवान से यही दूआ करता हूँ, तुम चहां भी रहो, खुश रहो, और साथ ही के लिए बहुत-बहुत सो काम ना अनाम का आयान को खोजने की बहुत पोसिस करती है, पर कई साल के बाद भी उसको आयार नहीं में लिता है, और वह अपने माबाद की पसंद की रड़के के साथ ही कर लेती है, इस तरह दोनों अमेसा-मेसा के लिए एक दूसरे से भी छड़ गयें, और तरद के साथ अपने क कर दोनों आयार च этता है, और वह आयार नहीं की बहुत आयार नहीं में लिए।